Hello students of class 4th exercise 3 previous question में मैंने question D समझाए था अब मैं समझा लिए question E question E है fill in the space with roman numerals that come before or after the given numerals तो इनका before और after लिखना है तो first है ये number है 98 मैंने इसे rough work में ऐसे 98 लिखा है ताकि आप लोग को अच्छे समझ में आए और आप लोग अच्छे से कर पाए ठीके तो ये है 98 98 कैसे हुआ 100 और ये क्या है 100 मैनस 10 90 होता है 5 6 7 8 ये है 98 तो 98 के बाद क्या आता है 99 तो मैंने इसे roman numerals में blank पर लिख दिया 99 ये इसका answer है ये रपर का है ये answer है तो ये लिख दिया आपने 99 ठीके अब second है ये लिखा हुआ है 51 ठीके 51 से blank में क्या लिखना है before लिखना है 51 से पहले क्या आता है 50 और L4 क्या होता है 50 तो इसका answer मैंने ऐसे लिख दिया है roman numerals में L लिखा है ठीके अब third है 50, 60, 70 और 80 और ये है 9 तो ये है 89 अब 89 लिखा हुआ है तो अब इसके बाद में क्या आता है 89 के बाद क्या आता है 90 आता है तो मैंने इस roman numerals पर black में क्या लिखा 90 ठीके X और C ठीके ये हो गया हमारा 90 ये मैंने लिख दिया 90 ये मैंने question E समझाती है question E के बाखी जो question से वो इसी तरह करने है अब मैं बता रही हूँ question F ठीके question F है simplify the following and give your answer in roman numerals ठीके तो first है 64 plus 2 ठीके is equal to इन दोनों को plus करने पे कितना आता है 66 आता है इसको हमें answer किसमें देना है roman numerals में देना है तो ये मैंने roman numerals में 66 लिख दिया 50 60 और ये 6 ये हो गया 56 ये मेरा answer है 64 plus 62 is equal to 60 64 plus 2 is equal to 66 ये मैंने answer लिखा है 66 ठीके क्योंकि 64 plus 2 add करने पे किया आता है 66 ये मैंने answer roman numerals में blank में लिख दिया ठीके अब second है 165 plus 21 165 plus 21 कितना होता है 186 ठीके तो मैंने इसा roman numerals में वहां पे लिख दिया 150 60 70 80 और ये है 6 तो इसा roman numerals में मैंने लिख दिया 186 ये मेरा answer है 165 plus 21 is equal to 126 165 plus 21 is equal to 186 ठीके ये मैंने roman numerals में उदर लिख दिया अब थार्ड है 777 minus 666 इन दोनों को माइनस करने पे कितना आता है 111 तो ये मैंने 111 roman numerals में लिख दिया 100 और ये 10 और ये 1 ये हो गया 111 777 minus 66 is equal to 111 ठीके फिर से बता देती हूँ 64 plus 2 is equal to 66 ये मैंने roman numerals में लिख दिया 165 plus 21 is equal to 186 ये भी मैंने roman numerals में लिख दिया आंसर roman numerals में लिखने है थर्ड है 777 minus 666 is equal to 111 ये मैंने roman numerals में लिख दिया अब इसी तरह question F करना है आपको घर पे अब A4 question सब्जारी हूँ Question G Question G है Rewrite the following sentence by changing roman numerals to Hindu Arabic ठीके इन sentence को rewrite करना है Roman numerals को किसमें change करना है Hindu Arabic में तो first में क्या है There are ये कितने लिखे हैं 46 लिखे हैं ठीके ये पूरे क्या लिखा है 46 50 minus 10 40 और ये 6 तो ये है 46 46 students in my class ये किसमें लिखा हुआ है Roman numerals में अब इस sentence को हमें rewrite करना है और Hindu Arabic में लिखा है तो मैंने लिखना है तो मैंने क्या लिखा There are 46 students in my class ठीके इसी तरह ही equation G करना है बहुत ही simple है Question E, Question F, Question G आप लोगों को बाखी की question इसके करने है और ये exercise खत्म हुई नेक्स वीडियो में मैं स्सार्ट कराऊंगी Exercise 4 That's it